हेलो फ्रेंड्स मोस्ट वेलकम बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल हिंदी टेक्नेक्स टू में दोस्तों आज एनस्पी स्कॉलर्शिप यानि नेशनल स्कॉलर्शिप के बारे में बात करने वाले हैं क्यूंकि यूपी बोर्ड का रिज किलियर करेंगे आपके इस सवाल का और बात करेंगे नेशनल स्कॉलर्शिप यानि सेंट्रल गवर्मेंट के स्कॉलर्शिप के फॉर्म कब से शुरू होने वाले हैं तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं दोस्तो आपकी जानकारी के लिए बता दें कि उत्तरप्रदेश का सबसे बड़ा बोर्ड यूपी बोर्ड है उसका result आ चुका है। दोस्तों ICCC board का भी result आ चुका है और काफी सारे board हैं जिनका result आ चुका है लेकिन आप सभी को पता होना चाहिए कि state level के अलावा central level के जितने भी board होते हैं यानि जो other states में होते हैं उन सभी का result जब जारी हो जाता है तब ये NSP scholarship के form शुरू होते हैं क्योंकि ये पूरे India level पर भरे जाते हैं और जब तक सभी लोगों के result लगबग नहीं आ जाएंगे तब तक ये scholarship के form जारी नहीं होंगे बात करेंगे दोस्तों date की तो यहाँ पर चलते हैं NSP scholarship के portal पर देखते हैं कोई notification तो नहीं आया है यहाँ पर scholarship.gov.in website है जहां से ये form भरे जाते हैं दोस्तों यह पर इनके form शुरू हुए हैं अभी जो normal forms है minorities हैं और other form अभी start नहीं हुए हैं तो यहाँ पर देखिए जो last year की बात की जाए तो central government के scholarship के form last year भी अगस्त के महीने में जारी हुए थे अभी फिलाल जुलाई का महीना चल रहा है और जुलाई के महीने में यह form शुरू हने का तो सवाली नहीं है अगर हो जाएं वो एक अलग बात है लेकिन जहां तक हमारा idea है एक अगस्त से लेकर 15 अगस्त के बीच form स्टार्ट हो जाएंगे लगबग सभी school सभी boards के result आ चुके होंगे इसके अलावा दोस्तों इस website को regularly visit करते रहे हैं क्योंकि scholarship form आने में अभी कम से क हम 20 दिन के करीब लग जाएंगे तो जब भी यह form आएंगे हम आपको वीडियो बनाकर आपको जरूर इंफर्म करेंगे चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन का बटन प्रेस करें ओके फ्रेंड्स हमारा वीडियो सिर्फ यही तक मिलते हैं फिर सिखने वीडियो के साथ तब तक के लिए जय हिन जय भारत